जय हिंद, नमस्कार। मैं हिंदुस्तान के उन युवाओं को यह बताना चाहता हूं जो भारतीय सेना एवं भारत प्रादेशिक सेना या भारतीय वायु सेना, नौसेना या डिफेंस रिलेटेड किसी प्रकार की जानकारियाँ यदि चाहते हैं तो हमारी चैनल पे आप बने रहें। हमारे चैनल आपको सेना से रिलेटेड सटीक और सही जानकारी आप तक पहुंचाने का काम करती है। मैं आपको आज यह बताने वाला हूं कि लुधियाना में जो भर्तियां हुई है, जो अग्निवीर की भर्तियां चालू हुई है, अग्निवीर में बहुत सारे नौजवान जो नौसेना, भारतीय सेना, भारतीय वायु सेना की अभी रिजल्ट जो है सो लगने वाली है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है और आपको समय फिजिकल के लिए ज़्यादा नहीं दिया जाएगा फेज टू के लिए, इसलिए आप तैयारियां में लगे रहें। मैं आपको बताना चाहता हूं भारतीय सेना के जो नौजवान हैं उनको कि लुधियाना की जो भर्ती हुई है उसमें बच्चे बहुत कम आए हुए थे, यानी करीब जो हमको डिफेंस एक्सपर्ट से जा, जो जानकारियाँ लिए, जो डिफेंस एक्सपर्ट हैं उनसे यह मिली कि भारतीय सेना के अंदर जो लुधियाना में जो भर्तियाँ हुई है उस भर्ती में बच्चे बहुत कम आए हैं। यानी तकरीबन प्रथम दिन जो भर्तियाँ हुई उस भर्तियाँ में आपका 800 से 900 बच्चे पहुँचे हुए थे। ऐसे आ, कई डिफेंस एक्सपर्ट का मानना है, मैं अलग अलग डिफेंस एक्सपर्ट से चर्चा किया तो यह मानना है कि 700 से 800 के तकरीबन बच्चे आए हुए थे, जो कि जो बच्चे 700 से 800 के करीब आए हुए थे, इसीलिए उनकी बैच 50 और 100 के तकरीबन लगाया गया। यानी कि एक बैच में मात्र 50 बच्चों को दौड़ाया गया, फिर 100 बच्चे को दौड़ाया गया, ऐसा जो है डिफेंस एक्सपर्ट का मानना है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत सारे युवा हैं जो बोल रहे हैं कि मात्र तीन बच्चे को पकड़ा जा रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूं किसी की झांसे में आप नहीं आए, आपका मोराल डाउन कर रहे हैं, आपका हौसला को डाउन कर रहे हैं। आप यथाशीघ्र अपने ग्राउंड के अंदर लगे रहें और आप पाँच तीस यदि टाइमिंग लाते हैं तो आपकी भर्तियां अवश्य निकलेगी, क्योंकि आपकी ग्राउंड के अंदर कोच जोश जुनून जज्बा यदि पाँच तीस लाने का है तो वहाँ वहाँ जो है आपको वैकेंसी भर्ती में जब जाते हैं तो भर्ती में उससे कई दोगुना जोश आपके अंदर होते हैं। सिर्फ आपको सेना के अंदर जाने का जज्बा होना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, पाँच तीस वाले बंदे जो मोराल डाउन कर रहे होंगे उनको मोराल डाउन करने की ज़रूरत नहीं है। लुधियाना की जो भर्तियाँ हुई है उसमें टाइमिंग पाँच पैंतालीस सैंतालीस तक दिए गए हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रूफ कहिएगा मैं प्रूफ वीडियो भी दे दूंगा, क्योंकि मेरा एक दोस्त भेजा हुआ था। मैं आपको बताऊंगा कि लुधियाना की भर्ती में जो तीन बच्चे पकड़े गए थे वह ग्रुप वन के अंदर पकड़े गए हैं, यानी एक्सीलेंट के अंदर पकड़े गए हैं। जैसे पीछे की ओर मैं संकेत करके बता रहा हूँ, एक लाइनिंग है, यदि लाइनिंग के अंदर अंदर में आपकी दो ग्रुप बनाई गई थी, प्रथम एक्सीलेंट ग्रुप और दूसरी क्या है गुड, तो मात्र दो ही ग्रुप अब आर्मी के अंदर चल रहे हैं, यानी सेटिस्फाइड को हटा दिया गया है। आप सेटिस्फाइड सेटिस्फाइड में यदि आते थे पहले तो थर्ट सेवेंटी सिक्स नंबर आपको दिए जाते थे, लेकिन अब आपको नहीं दिए जाएंगे, यानी आपको मात्र गुड और एक्सीलेंट मात्र दो ग्रुप रखा गया है। तो प्रथम ग्रुप में आपको तीन बंदे को लिया गया था, बाकी को क्या है, तीन ग्रुप, तीन जो बंदे अंदर घुस गए, उसके बाद बाहरी जो बच्चे लिए गए, यानी जो बाकी तकरीबन बच्चे 30 से 35 बच्चे जो लिए गए वह गुड के अंदर गए, जो कि सीधा ग्राउंड में गए। ग्राउंड की आपकी जो फील्ड का जो बाउंड्री था उसमें अंदर घुसाया गया, बाकी उसके बाद बाकी को रस्सा लगा दिया गया, जो बाकी को उधर छांट लिया गया। और बाद में आप किसी भी वायरल वीडियो को आप देखिएगा, यदि नहीं हुआ होगा तो मैं वीडियो कल के कल डालूंगा उसका, मैं आज आपको डीपली बता रहा हूँ कि उस वीडियो में आप ध्यान से देखिएगा, जो 30 से 35 बंदे जो पाँच सैंतालीस तक जो घुसे हैं टाइमिंग में, उन बंदों को फिर लास्ट में वो जो एक्सीलेंट की बंदे थे उसके जस्ट बगल में गुड का जो खाना बना हुआ था उस खाने में घुसाया गया। तो आप कैसे कह रहे हैं कि उन बंदे को नहीं छांट दिया गया, मात्र तीन बंदे को लिया गया? यह गलत है। आप किसी की झांसे में न आए। Mahadev Defence Adda चैनल एक ऐसा चैनल है जो सही और सटीक पुष्टि जानकारियां करके आप तक लाने का प्रयास करता है। इसलिए मैं बताता हूं, हिंदुस्तान के उस नौजवानों तक इस शेयर करने का काम करें इस वीडियो को, जो आ, किसी की बहकावे में आकर के अपनी मोराल डाउन करके और भारतीय सेना में जाने से जज्बे को आ, रोक रहे हैं। तो वैसे लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आपको रुकने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूँ वादे के साथ कि आपकी पाँच तीस टाइमिंग यदि ग्राउंड के अंदर आ रही है तो आप निश्चिंत तौर पे निश्चिंत रहें, क्योंकि भर्तियां आपकी निश्चिंत निकलेगी। आपकी वहाँ जोश जुनून जज्बा बशर्ते तगड़ा होना चाहिए, इसलिए आपको मोराल डाउन करने की ज़रूरत नहीं है। मिलता I hope इस वीडियो में आपको लुधियाना भर्ती से रिलेटेड जो नौजवान मोराल डाउन कर रहे थे कि तीन बंदे को लिया गया, इसमें आपको समझ आ गई होगी। इसलिए टाइमिंग बहुत अच्छा दिया दिया जा रहा है अग्निवीर के अंदर। आपको टाइमिंग पाँच पैंतालीस सैंतालीस दिया जा रहा है, तो आपको जो है सो तैयारियां करके जाना है अच्छे से और ग्राउंड के अंदर फतेह करने का काम करना है, क्योंकि जोश जुनून जज्बा रहेगा तभी एक ही एक ही एक जरिया है जो आर्मी के अंदर जाने का मात्र जरिया है, यानी सेना के अंदर आर्मी हो, एयरफोर्स हो या नेवी हो, यही जरिया है जो चार साल के चार साल का tourofduty योजना के तहत ही आप परमानेंट पच्चीस परसेंट में हो सकते हैं। इसलिए आपको जाने की ज़रूरत है, आप किसी की अफवाहें में न रहें। I hope इस वीडियो से रिलेटेड आपको जानकारियाँ मिल गई होगी। मैं आपको यदि मुझे किसी प्रकार के सुझाव या शिकायत हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम हैंडल के माध्यम से अवगत करा सकते हैं, या मेरा अबाउट सेक्शन में एमडीए ग्रुप लिंक दिया हुआ है, वहां से मुझे कॉन्टैक्ट नंबर भी लेकर के मुझसे बात कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।